हे गईज आपको इस वीडियो के टाइटेल और थर्णिल देखके आपको तो मालूम चली गया होगा कि आज हमों किस चीज के बारे में बात करने वाले हैं के बादे हम बात करेंगे अन्डियन News के बाले हैं इंडियन अन्फ फोर्स की नेबल ब्रांच है फिर नेबल फर्स होती है जो कि दूसरे वैपन्स और operations करवाते हैं और मेंली सीकरों पे इन लोग का कंट्रोल होता है और वहें पे लोग लड़ते हैं और इंडिया नवी के जो सुप्रीम कमांडर है वह थे प्रेसेड़ आप इंडिया जो कि अभी के टाइम पर रामनाथ कोविन है और इसके बाद नवी को एक फोर स्टार एड्म पेडेंट होई तब इसको इंडिया न नवी बना दिया गया अब बात करते हैं इंडिया नवी के परस्टनल्स एक्वेपमेंट्स और शीप्स के बारे में तो इंडिया नवी में 67,252 आक्टी परस्टनल 55,000 डिजाब परस्टनल 152 शीप और सब्मरीन 300 एयरक्राफ्स 1 एय अटेक्स सम्मारीन्स, 24 कॉर्वेट्स, 1 माइन वैसल, 4 फ्ली तैंकर्स और इसकर लब भाँ और भी बहुत सारे एयर क्राफ्ट, सेप और एक्विपमेंट्स भी है जो की इंडियने भी यूज करती है तो अब बात करें तुम सरे एयर क्राफ्ट के बारे में जो की इंडियने चेतक, MH-60C Hawk as a utility helicopter aircraft, through light utility helicopter as a petrol aircraft, Boeing P-8 lesson-238 और Dornier 228 और as a trainer aircraft, BAE Hawk, HALHJT-16, Pipsal Virus, MiG-29KUB ये सारी aircrafts यूज करती हैं। और एक और बात है कि Marcos, यानि कि Marine Commando Force, जो कि World की सबसे Best या फिर Most Powerful Special Force है, वो Indian Navy की पार्ट है। और अगर आपको Marcos के बारे में, या फिर Top 10 Special Forces के बारे में जानना हैं, तो आप आई बटन में जाकर देख सकते हैं। और अगर आपको Indian Navy की Equipments पे, और ships और aircrafts या फिर सब्मारिन पे एक dedicated वीडियो चाहिए, आप कमेंट करके बता सकते हो। Indian Navy के बारे में तो बात कर लिए हैं, अब बात करते हैं पाकिस्तान Navy के बारे में। इंडिया के पहले, पाकिस्तान Navy याथ कोई भी चीज नहीं था, जो भी था वो इंडिया Navy था, जो कि British Airs के अंडर आता था। इसके बाद पाकिस्तान Navy 14 August 1947 में Independence के बाद बनाई गई, और पाकिस्तान Navy भी सेम इंडिया Navy के तरह एक Naval Warfare Branch है, यहाँ की Armed Forces की, यानि कि पाकिस्तान Navy, पाकिस्तान Armed Forces की एक Naval Warfare Branch है, और Naval Warfare Branch क्या होता है, वो आप लोगों को पता ही होगा, और British India के Partitions के बाद, Royal Indian Navy से, Indian Navy और पाकिस्तान Navy दोनों में ही Partition हुए, और इसके बाद या Navy बनाई गई, और यहाँ की Indian Navy था, पाकिस्तान Navy के रोल सेम ही है, लाइक Naval Warfare, Power Projection, Night Time Security, Nuclear Deterrence, और Second Strike Capability, और इसके लबाद पाकिस्तानी Navy के और भी बहुत सारे रोल्स हैं, और शेम इसके इंडिया Navy के कामांडर थे, और सेम वैसे ही, पाकिस्तान Navy के Naval Staff, पाकिस्तान Navy के Admiral, यह फिर Chief of Naval Staff है, Admiral Amzat Khan, तो अब बात करते हैं, पाकिस्तान Navy के Equipments, Size, Aircrafts, और Personals के बारे में, तो पाकिस्तान Navy में टोटल 46,500 टोटल Personals हैं, जिसमें हैं 25,000 Active Duty Sailors, 5,000 Reserve Forces, 1,200 Marines, 2,000 Maritime Security, 2,000 Civilian Personals, 100 Warships और 14 Aircrafts हैं, अ पाकिस्तान Navy यूज़ करती हैं, तो पाकिस्तान Navy, हलिकॉप्टर में, Herbian Z9, Allot 3, MIL-MI-14, Westland Sea King, as a Petrol Aircraft, ADR-72-500, Fokker F-27-2000, Lockheed P-3C, Orion, Ambrane 1000, as a Transport Aircraft, ADR-72-500, और Fokker F-27-2000 यूज़ करती हैं, और इसके साथ ही, आप यहां कंबेरिजन लिस्ट देखकर, कौन से Navy के पार, ज Marines हैं, और एक और बात, पाकिस्तान के पास एक भी Aircraft Carrier नहीं है, तो यही तो पाकिस्तान Navy, Orientate Navy के बारे में, Comparison, तो आज के लिए बास इतना ही, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेर कर देना, और हां, हमारे च सब्सक्राइब करें, बेले के लिए लबा देना,